नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र चौधरी। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Jk EduTech में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Greenpanel Industries लिमिटेड के बारे में और इसका जो share price अभी पाँच सौ रुपये के करीब में चल रहा है, बहुत ही जल्द आपको एक हज़ार रुपये के ऊपर जाता हुआ दिखाई देगा, क्योंकि जो इसने क्वार्टर वन में जो रिजल्ट डिक्लेयर किए हैं काफ़ी ज़्यादा जो है इम्प्रेसिव करने वाले हैं और इसके जो रिजल्ट्स हैं धमाकेदार रिजल्ट्स आप बोल सकते हैं। अभी इसका share price स्टॉक मार्केट में पाँच सौ तीन रुपये के करीब में मिल रहा है, तो क्या आने वाले टाइम में एक हज़ार रुपये के लेवल के ऊपर जा सकता है या नहीं, और अभी हमें इसमें इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या नहीं, तो इन सारी चीज़ों को इस वीडियो में कवर करेंगे। तो आपसे निवेदन है कि प्लीज़ वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। वीडियो में दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से करूंगा एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि अभी तक आप लोगों ने Jk EduTech को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके Jk EduTech को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ताकि जब भी कोई नई वीडियो अपडेट हो तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक मिलता रहे। इस साल के रिटर्न को देखें तो तकरीबन बीस परसेंट का रिटर्न जो है इस स्टॉक ने इस साल बना कर दिया है। वहीं ऑल टाइम रिटर्न को देखें तो काफ़ी धमाकेदार रिटर्न देखने को मिलेगा। पच्चीस अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस को छत्तीस रुपये पचपन पैसे इसका भाव हुआ था, क्योंकि बाद में कंपनी डीमर्ज हो गई थी और तब से लेकर देखें तीन सालों के अंदर अंदर बारह सौ छत्तीस परसेंट का जो है एक मैसिव रिटर्न जो है यहाँ पर Greenpanel Industries लिमिटेड ने अपने निवेशकों को बना कर दिया है। तो Greenpanel Industry Limited manufacture of plywood और medium density fibre board, M D F जो बोर्ड होता है और लकड़ी के जो आइटम्स होते हैं उसको एक कंपनी बनाती है। और मार्केट लीडर की बात करें तो एम डी एफ में, एम डी एफ का मतलब होता है दोस्तों मीडियम डेंसिटी फाइबर बोर्ड, इसको जो है एक कंपनी बनाती है। और जो छत के ऊपर जो डोर्स होते हैं उसमें जो M D F ply use की जाती है उसको एक कंपनी बनाती है। और third largest in Asia and fifth largest manufacture of M D F board in the world, Asia में तीसरे स्थान पे है और पूरे विश्व में पांचवें पोजीशन पर जो है एम डी एफ मैन्युफैक्चर करने में जो है एक कंपनी आती है। कंपनी की जो बात करें तो इक्कीस सौ डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं और दस हज़ार से भी ज़्यादा रिटेल रिटेलर्स हैं इसके, और पंद्रह से भी ज़्यादा इसके ब्रांचेस हैं जहां पर एम डी एफ प्लाई जो है मिलती है। Greenpanel Industries लिमिटेड की मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटीज़ की बात करें तो इंडिया में तीन इसके मैन्युफैक्चरिंग यूनिट हैं, उत्तराखंड और आंध्र प्रदेश में। तो यहाँ से तकरीबन पाँच लाख चालीस हज़ार C B P M per annum के हिसाब से जो है यहाँ पर एम डी एफ प्लाई का जो है मैन्युफैक्चरिंग की जाती है। और इसकी सब्सिडरी बात करें तो एक और इसकी कंपनी है green ply green ply Singapore P T E limited नाम से जो है एक इसकी सब्सिडरी है। तो कंपनी का फंडामेंटल काफ़ी अच्छा है, कंपनी के जो प्रोडक्ट्स हैं वो काफ़ी वेल एंड गुड हैं। आने वाले टाइम में प्लाईवुड की डिमांड बढ़ेगी। हालांकि स्टील्स और पाइप्स के जो आ, पाइप आ रहे हैं, उनमें काम हो रहा है, लेकिन लकड़ी की बात कुछ और ही होती है दोस्तों। और इसके जो नंबर्स हैं एक बार आप देखेंगे तो चौंक जाएंगे, क्योंकि पिछले साल जून 2021 में 30 करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट हुआ था, जो इस साल बढ़कर 78 करोड़ रुपए हो चुका है। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस के ऊपर 160% का प्रॉफिट में जंप देखने को मिल रहा है और सेल्स में 50% का जो है जंप इस कंपनी के शेयर्स में देखने को मिल रहा है। मार्केट कैपिटल की बात करें तो 6,304 करोड़ इसका टोटल मार्केट कैप है। एक स्मॉल कैप की कंपनी है। छः सौ छब्बीस रुपये बावन वीक का हाई प्राइस है और दो सौ बाईस रुपये बावन वीक का लो प्राइस है। फेस वैल्यू इस कंपनी की एक रुपये है। रिटर्न ऑन इक्विटी 28.60% है और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयमेंट जो है 30.0% है। कंपनी डिविडेंड भी देती है और 0.29% इसका जो है डिविडेंड यील्ड निकल के आ रहा है। और कंपनी अच्छा जो है यहाँ पर रिटर्न दे रही है क्वार्टर ऑन क्वार्टर। और जो इसके कर्ज थे इसमें जो है कर्ज में जो है रिड्यूस होता हुआ दिख रहा है, कंपनी का कर्ज जो है घट रहा है। 2020 में देखें तो 877 करोड़ रुपए का नेट सेल, वहीं 2021 में देखें तो 1021 करोड़ रुपए का नेट सेल, 2022 में देखें तो 1625 करोड़ रुपए का सेल और अभी इस करंट ईयर में 1781 करोड़ रुपए का सेल्स इस कंपनी ने जनरेट किया है। प्रॉफिट की बात करें तो 2020 में 14 करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट हुआ था, जो 2021 में बढ़कर उनहत्तर करोड़ हो गया। और 2022 में देखें तो 240 करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट होता हुआ दिख रहा है। और अभी करंट ईयर फाइनेंशियल ईयर 2023 में देखें तो 288 करोड़ रुपए का net profit Greenpanel industry limited में होता हुआ दिख रहा है। तो कंपनी ज़्यादा पुरानी नहीं है, इसीलिए इसका stock price C G R compound annual growth rate का डेटा अवेलेबल नहीं है। लेकिन वन ईयर का चेक करेंगे तो 119 यानी 119% के कंपाउंड एनुअल ग्रोथ रेट के साथ जो है इसका स्टॉक प्राइस जो है भाग रहा है। रिजर्व प्राइस की बात करें तो कंपनी के पास नौ सौ उनतालीस करोड़ रुपए जो है सरप्लस मनी रिजर्व प्राइस पड़ा हुआ है। और डेप्थ की बात करें तो जहां 2021 में इस कंपनी के ऊपर चार सौ सैंतालीस करोड़ रुपए का नेट डेप्थ था, अब वो कम होकर 316 करोड़ हो चुका है। यानी कंपनी के डेप्थ में जो है गिरावट देखने को मिल रही है और कंपनी का सरप्लस मनी रिजर्व प्राइस बढ़ रहा है। प्रमोटर्स की शेयर होल्डिंग की बात करें तो 53.10% के करीब में प्रमोटर्स की शेयर होल्डिंग है। फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है, 5.84 से कर कर उन्होंने 6.27% कर दिया है। और डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर 21.24 से कर कर 21.4% के करीब में जो है डीआई की एंट्री हो चुकी है। तो फंडामेंटल रूप से, टेक्निकल रूप से और बैलेंस शीट के हिसाब से देखें तो कंपनी काफ़ी अच्छी है। लॉन्ग टर्म में आपको एक बढ़िया रिटर्न देने की क्षमता रखती है, क्योंकि बढ़िया रिटर्न की एक्सपेक्टेशन आप कब करते हैं?
आप तभी कर सकते हैं जब कंपनी के फंडामेंटल सही हों, कंपनी के प्रोडक्ट सही हों और आने वाले चार पाँच सालों में कंपनी में ग्रोथ हो। और इस कंपनी में ग्रोथ अभी बाकी है, क्योंकि इसके जो प्रोडक्ट्स हैं, जैसे कि जो डाइनिंग हॉल में जो हॉल होता है आपके घर में, और इस प्रकार के जो मॉडुलर्स आइटम्स होते हैं, देख रहे हैं सोफ़ा लकड़ी के, और जहाँ पे लाइब्रेरी बुक्स वगैरह रखे जाते हैं, कितने शानदार प्रोडक्ट्स इसके हैं। इसके अलावा लिविंग रूम में जो सोफ़ा होता है, जो सन लाइट टेबल होता है, इस प्रकार के ये जो है लेटेस्ट प्रोडक्ट जो है एक कंपनी मैन्युफैक्चर कर रही है। और इसके अलावा डिनर रूम में देखें, जहाँ पर आप खाना खाते हैं तो डिनर रूम में जो टेबल्स होते हैं, जो चेयर्स होते हैं और जो एसेसरीज़ के आइटम्स होते हैं, वो देखें तो एक कंपनी डिज़ाइन करती है Greenpanel इंडस्ट्री लिमिटेड। और इसके अलावा मॉडुलर किचन का ज़माना है और मॉडुलर किचन में भी एक कंपनी नंबर वन है। और घरों में जो किचन्स, क्योंकि इसके जो प्रोडक्ट्स हैं हर घर के यूज होने वाले प्रोडक्ट्स हैं, क्योंकि किचन तो हर घर में होगा और मॉडुलर किचन एक कंपनी बनाने में नंबर वन है, एक्सपर्ट है। और ई एम डी एफ की बात करें तो एशिया में थर्ड और वर्ल्ड में फिफ्थ पोजीशन पर आता है। तो कंपनी का फंडामेंटल काफ़ी अच्छा है, लॉन्ग टर्म में कंपनी आपको अच्छा खासा रिटर्न बनाकर दे सकती है। लेकिन दोस्तों, कोई भी स्टॉक या कोई भी शेयर या कोई भी कंपनी आपसे टाइम मांगती है, यदि आप टाइम नहीं दे पाएंगे तो फिर स्टॉक मार्केट में आप पैसा नहीं कमा पाएंगे। अगर वाकई में स्टॉक मार्केट में आपको एक अच्छा खासा वेल्थ जनरेट करना है, धन बनाना है, पैसे कमाने हैं, करोड़ों कमाने हैं, तो आपको रिसर्च करना पड़ेगा। और मैं ऐसे और मैं ऐसे ही रिसर्च बेस्ड वीडियो आपके सामने लाता रहता हूँ ताकि आपका फ़ायदा हो। तो यदि आप चाहते हैं कि इस मुहिम में मेरा साथ देना तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही वीडियो को लाइक कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट अगले वीडियो में एक और नए वीडियो के साथ। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।